सभी साथियों का एक बार फिर से Kamal Kishor Academy में जोरदार स्वागत और अभिनंदन है। साथियों, आशा करते हैं कि आप सभी पूर्ण रूप से स्वस्थ एवं कुशल होंगे। कोविड महामारी के दौर में हम सभी ने बहुत सी समस्याओं का सामना किया और आज उन समस्याओं पर विजय हासिल करते हुए हम सभी आगे बढ़ रहे हैं। ऐसे में एक बार फिर से अपनी शिक्षण प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए आप लोगों के लिए प्रथम गोलमेज सम्मेलन के पश्चात एक नई क्लास लेकर उपस्थित हुआ हूं। उसी की कड़ी में ये क्लास आगे जुड़ती है, जिसे गाँधी-इरविन समझौते के नाम से आप जानते हैं। गाँधी-इरविन समझौता 5 MARCH 1931। अब ये जानना आवश्यक है कि gandhi-irwin samjhauta क्यों हुआ। गांधी ने 11 सूत्री मांगों को अंग्रेज गवर्नमेंट के सामने रखा, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उन मांगों को स्वीकार नहीं किया। परंतु आज स्वयं गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन के द्वारा एक माहौल तैयार करने की बात की जा रही थी कि कांग्रेस से वार्ता की जाए। ऐसा क्यों? चूंकि प्रथम गोलमेज सम्मेलन कांग्रेस के अभाव में असफल हो गया था। बोर्ड पर आप देखें, उसके शिखर पे देखें, लिखा गया है gandhi-irwin समझौता 5 MARCH 1931। आगे इसे छोटे-छोटे सेगमेंट में बांट दिया गया है, जैसे कि आप बेहतर तरीके से समझ सकें, इसके सारे पहलू को आप देख सकें। देखिए, लिखा है कारण, कारण प्रथम गोलमेज सम्मेलन की विफलता। अब आगे आप बढ़ते हैं तो आप देखते हैं समझौता कराने में किन का योगदान था, किन लोगों का योगदान था इस समझौता को कराने में। तो आप देख रहे हैं दो पर्सनालिटी उस दौरान भारतीय राजनीति में बहुत सक्रिय थीं। उन दोनों लोगों का योगदान इसमें आप देख रहे हैं, तेज बहादुर सप्रू और डॉक्टर एम एस जयकर ने। इन दोनों ने मिलकर के प्रयास किया। गांधी से बार-बार ये लोग मिलते रहे और उन्हें ब्रिटिश गवर्नमेंट से बात करने के लिए इन लोगों ने राजी किया। इसी वातावरण के दौरान ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को 26 जनवरी 1931 में यरवदा जेल से, जो जेल में बंद थे, उन्हें रिहा कर दिया गया।
यहां लिखा भी गया है, गांधी को जेल से रिहा किया गया 26 जनवरी 1931। ओके, आगे बढ़ते हैं। वार्ता प्रारंभ हुई दोनों पक्षों के बीच जो वार्ता प्रारंभ हो रही है वो हो रही है 17 फरवरी 1931। कहां पर यह वार्ता हो रही थी? दिल्ली में। एक बात का और ध्यान रहे, जिसे बोर्ड में हम अंतिम में लिखे हुए हैं, यहीं पे कह देना चाहते हैं कि इस गांधी इरविन समझौते को delhi pact के नाम से भी जाना जाता है। कभी-कभी प्रतियोगी परीक्षाओं में delhi pact की चर्चा कर देते हैं तो आपको लगता है कि कोई नया प्रश्न आ गया है, जो कि यही पुराना ही प्रश्न होता है। अब इस पैक्ट के प्रावधानों पर हम सभी विस्तार से चर्चा करेंगे कि वो कौन सी शर्तें हैं जिन पर लॉर्ड इरविन और महात्मा गांधी ने हस्ताक्षर किए। तो प्रावधानों की कड़ी में आप देखते हैं, प्रथम प्रावधान, प्रथम प्रावधान में सरकार सभी राजनीतिक बंदियों को रिहा करेगी। जो भी किसी भी हड़ताल या किसी भी आंदोलन के दौरान जो भी राजनीतिक बंदी बंदी हैं उन्हें सरकार के द्वारा रिहा किया जाएगा। आगे आप बढ़ते हैं तो देखते हैं कि आंदोलन के दौरान जिन लोगों ने त्यागपत्र दे दिया है अपनी नौकरियों से, उन्हें सरकार पुनः वापस नौकरी में लेगी। आगे बढ़ते हैं, अगला बिंदु है भारतीयों को नमक बनाने की छूट दी जाएगी। इस पे सरकार ने प्रतिबंधित कर दिया था और अब सरकार छूट देगी। आगे आप बढ़ते हैं तो देखते हैं जो सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी ने स्टार्ट किया था, उस सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित किया जाएगा। फिर आगे आप जाते हैं तो देखते हैं कि लोग शराब और सरकारी दुकानों पर शांतिपूर्ण ढंग से धरना दे सकते हैं। नेक्स्ट बिंदु, कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में प्रतिभाग करेगी। अगला बिंदु है राजनीतिक संगठनों के सभी प्रतिबंध वापस लिए जाएंगे तथा सभी जुर्माने जो उन पर लगाए गए थे वो मुआफ किए जाएंगे। आगे आप बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि कांग्रेस ब्रिटिश सामानों का बहिष्कार एवं पुलिस ज्यादतियों की जांच की मांग नहीं करेगी।
अगला बिंदु, नौवां बिंदु, दूसरे कॉलम में आप देख सकते हैं ऊपर लिखा हुआ है कि यदि कांग्रेस इस समझौते का पालन नहीं करती है तो ऐसी दशा में सरकार पुनः कार्यवाही करने के लिए स्वतंत्र है। तो इस प्रकार आप देखते हैं कि इतने प्रावधानों को गांधी-इरविन समझौते में शामिल किया गया। अब बात यह उत्पन्न होती है कि समझौते पर प्रतिक्रिया क्या हुई। तो इस समझौते पर बहुत ही तीखी प्रतिक्रिया हुई। संपूर्ण राजनैतिक समुदाय द्वारा महात्मा गांधी और कांग्रेस की तीखी आलोचना की गई। बोर्ड पर आप देखें, मैंने लिखा है, नेहरू और वामपंथी जितने भी नेता थे सब दुखी हो गए। इन आलोचनाओं के दौर में एक बात जो यहां पर लिखी नहीं गई है उसकी चर्चा भी हम करना चाहेंगे कि वो तीन क्रांतिकारी पुरुषों के संदर्भ में इस प्रावधान के अंतर्गत वो बातें नहीं रखी गई थीं। यद्यपि महात्मा गांधी के द्वारा भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी के स्थान पर आजीवन कारावास की सजा में फांसी को तब्दील करने की बात मौखिक रूप से कही गई थी, जिसे ब्रिटिश सरकार ने स्वीकार नहीं किया। तो ऐसी तो ऐसी दशा में आलोचना स्वाभाविक थी। आगे आप बढ़ते हैं तो देखते हैं कि समझौते की सफलता किन बिंदुओं में समाहित है। तो कैसे गाँधी-इरविन समझौता सफल हो रहा है, उसके दूरगामी परिणाम क्या हो रहे हैं, ये हम सभी देखते हैं। देखिए, एक बिंदु लिख दिया गया है कि कांग्रेस को अब संवैधानिक तौर पर बराबरी का दर्जा दिया गया और इसी बराबरी के दर्जे को लेते हुए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में बराबरी के दर्जे से कांग्रेस शामिल होती है। अगली जो सबसे महत्वपूर्ण बात आ रही है वो ये है कि इसी बिंदु पर लुई फिशर नामक विद्वान ने, लुई फिशर नामक इतिहासकार ने कहा था कि एक राष्ट्र के नेता ने बराबरी के स्तर पर दूसरे राष्ट्र के प्रतिनिधि से बात की। अगले एक विद्वान हैं जिनका नाम है के एम मुंशी। के एम मुंशी ने भी इस समझौते के बारे में कहा था कि इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना के रूप में इसे उन्होंने बतलाया था। इस प्रकार हम लोग देखते हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा यह समझौता किया गया और कांग्रेस द्वारा एक विशेष अधिवेशन 29 मार्च 1931 को कराची में लाया जाता है और इसी अधिवेशन में कांग्रेस ने गाँधी-इरविन समझौते पर अपनी मोहर लगा दी, अर्थात इसे मंजूरी प्रदान की। तो इस प्रकार ये संपूर्ण एनालिसिस आपको दी जा चुकी है। एक बार फिर से परीक्षा उपयोगी फैक्ट की हम चर्चा करना चाहेंगे, देखना चाहेंगे कि गाँधी-इरविन समझौते का कारण क्या था। कारण यह था कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन असफल हो गया है। दूसरी बात, दो महान पर्सनालिटी तेज बहादुर सप्रू और डॉक्टर एम एस जयकर ने विशेष प्रयास किया समझौता कराने में। गांधी जी को जेल से रिहा कर दिया गया 26 जनवरी 1931 को और वार्ता प्रारंभ हुई 17 फरवरी 1931 को दिल्ली में। इसके प्रावधानों की आपको विस्तार से चर्चा की जा चुकी है। आगे आप देखते हैं कि इस पर संपूर्ण राजनीतिक समुदाय द्वारा तीखी आलोचना की गई और उसका भी बिंदु मैं बता चुका हूं। सफलता इस समझौते की ये रही कि कांग्रेस को अब बराबरी का दर्जा ब्रिटिश गवर्नमेंट ने संवैधानिक तौर पर इस समझौते के माध्यम से दिया और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी इसी समझौते के शर्तों के आधार पर भाग लेते हैं। आगे आप देखते हैं कि 29 मार्च 1931 में कांग्रेस ने अपने विशेष अधिवेशन, कराची में एक विशेष अधिवेशन किया गया जिसमें इस समझौते पर उन्होंने अपनी मोहर लगाई। तो इस प्रकार आज की ये क्लास कंप्लीट होती है। अगली क्लास में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन लेकर मैं उपस्थित होता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।